नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर Algo Crab के वीडियो ट्यूटोरियल में। मैं हूं आपका दोस्त परवीन राणा और आज के वीडियो में दोस्तों मैं आपको दिखाऊंगा हमारे नए प्लेटफॉर्म से किस तरीके से मल्टीपल अकाउंट्स में ट्रेड होता है। नए प्लेटफॉर्म का नाम दोस्तों Algobridge है, जिसको कि हम एल्गो ट्रेडिंग और कॉपी ट्रेडिंग दोनों पर्पज़ के लिए यूज़ करते हैं। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा। मैं आपको एक अकाउंट से मल्टीपल अकाउंट्स में ट्रेड लगा के दिखाऊंगा और मैं आपको दिखाऊंगा कि मैं MT4 से जब जनरेट होती है कोई ट्रेड तो वो भी कैसे सारे के सारे अकाउंट्स में आपके लग सकती है, चाहे आप एक अकाउंट यूज़ करते हो चाहे आप पचास अकाउंट यूज़ करते हो। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले जो व्यूअर्स पहली बार वीडियो को देख रहे हैं या फिर आपको अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आपके सब्सक्रिप्शंस, आपके लाइक्स, कमेंट्स हमें प्रोत्साहित करते हैं और भी ज़्यादा अच्छे अच्छे वीडियोस बनाने के लिए। तो चलिए अब प्रोसेस को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको गूगल सर्च में लिखना होगा Algobridge. अगर आप Algobridge लिखेंगे तो सबसे पहली वेबसाइट आएगी Algobridge डॉट इन, वही हमारी वेबसाइट है। इसमें आप होम पेज पे जाने के लिए यहाँ पे Algobridge पे क्लिक कर सकते हैं, जिससे कि हमारी वेबसाइट ओपन कर देगा। अब आपको क्लिक करना है लॉगिन के पेज पर और लॉगिन में आपको अपने अकाउंट से लॉगिन करना है। अगर आप पहली बार हमारी वेबसाइट पर आए हैं तो आपको साइन अप करना होगा और साइन अप की डिटेल्स डालनी होगी। डिटेल्स डालने के बाद आपको एक ओटीपी आएगा, ओटीपी वेरीफाई करना होगा। ओटीपी वेरीफाई करने के बाद आपका अकाउंट खुल जाता है और फिर आप लॉगिन कर सकते हो। अब यहाँ पर मैं आपको लॉगिन करके दिखा रहा हूँ मेरा अकाउंट। तो दोस्तों ये मैंने अपना अकाउंट लॉगिन कर लिया। बाय डिफ़ॉल्ट जो मेरा अकाउंट है वो एक मास्टर अकाउंट है। अब यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ कि हमारे वेबसाइट पर जब आप डायरेक्ट रजिस्टर करते हैं तो आपका जो अकाउंट ओपन होता है वो मास्टर अकाउंट नहीं होता, वो यूज़र अकाउंट होता है। यूज़र अकाउंट और मास्टर अकाउंट में फ़र्क ये है कि मास्टर अकाउंट वो लोग यूज़ करते हैं जो लोग मल्टीपल अकाउंट्स में ट्रेड करना चाहते हैं। अगर आप सिंगल अकाउंट में ट्रेड करना चाहते हैं, सिर्फ अपने पर्सनल अकाउंट में ट्रेड करना चाहते हैं, तो आपको मास्टर अकाउंट की ज़रूरत नहीं है। मास्टर अकाउंट की ज़रूरत तभी है जब आप मल्टीपल अकाउंट्स में ट्रेड करेंगे। ठीक है, तो आज मैं मल्टीपल अकाउंट्स में भी ट्रेड करूंगा और आपको दिखाऊंगा किस तरीके से मल्टीपल अकाउंट में ट्रेड होता है। तो सबसे पहले जब आप मास्टर बनना चाहेंगे तो आपको यहाँ ऑथेंटिकेशन में जाना है और यहाँ पर एक want to become a master का बटन आ रहा है। इस पर बिकम मास्टर पे क्लिक करेंगे तो आपको टू थाउजेंड रुपीज़ का चार्ज पे करना होगा, जो कि लाइफ टाइम चार्ज है, वन टाइम चार्ज है। हर महीने कभी आपको पे नहीं करना, एक ही बार पे करना और उसके बाद वो लाइफ टाइम के लिए यूज़ होता है। ठीक है, वो बिकम अ मास्टर करने के बाद आपको दो ऑप्शंस एक्स्ट्रा दिखते हैं। यहाँ पे आपको एक सबसे पहली चीज़ ये यूज़र इन्फो का जो आपको टैब दिख रहा है ये आपको दिखने लगेगा। अब यूज़र इन्फो का टैब में आपको क्रिएट यूज़र पे क्लिक करना है। ठीक है, जैसे भी कोई नया यूज़र आपने अंडर बनाना है, यानी कि अभी आपका अकाउंट मास्टर अकाउंट है, अब आपको स्लेव अकाउंट बनाना है, तो मैं यहाँ पर एक स्लेव अकाउंट बना लेता हूँ। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ स्लेव अकाउंट का नाम, जैसे कि एल्गो वन लिख देते हैं।
ठीक है, ये मैंने नंबर वन अकाउंट बनाया एल्गो वन के नाम से, और इसके बाद एक और अकाउंट बनाऊंगा दोस्तों मैं एल्गो टू के नाम से। ठीक है, तो यहाँ पर दो अकाउंट क्रिएट हो गए। अब हम यहाँ पर यूज़र इन्फो में जाके क्रिएटेड अकाउंट्स पे क्लिक करेंगे तो हमें दिख रहा है दो हमारे अकाउंट हमने क्रिएट कर लिए हैं, एल्गो वन और एल्गो टू। अब यहाँ पर आपको दिखा रहा है कि नो टोकन, नो टोकन का मतलब अभी इन दोनों अकाउंट्स में हमने कोई टोकन नहीं लिया, कोई ब्रोकर लिंक नहीं किया है। ठीक है, जब हम ब्रोकर लिंक करेंगे तो इसमें ट्रेड होगा। अब चलिए इन दोनों अकाउंट्स में एक एक ब्रोकर लिंक करते हैं। अब लिंक करने के लिए क्या करना होगा, हमको इनको खोलना पड़ेगा। तो अभी मैं इसको दूसरे ब्राउज़र में खोलता हूँ। तो यहाँ पर मैं पहले अकाउंट को लॉगिन कर रहा हूँ algo one at Gmail dot com को। जब फर्स्ट टाइम हम अकाउंट खोलते हैं या लॉगिन करते हैं तो आपको एक डिस्क्लेमर आता है जो कि स्टॉक मार्केट के बारे में है। आप सभी जानते हैं कि स्टॉक मार्केट में ट्रेडिंग करना कितना रिस्की हो सकता है। तो ये सब उन चीज़ों के लिए यहाँ पर डिस्क्लेमर है। डिस्क्लेमर को आपको एग्री करना होगा, तभी आप वेबसाइट में एंटर कर पाएंगे। तो अभी जैसे आपने एंट्री किया यहाँ पर इसको एग्री करके, तो आप यहाँ पर वेबसाइट पर आ गए। तो इस तरीके से वेबसाइट यूज़र का अकाउंट है। अब यूज़र के अकाउंट में भी सबसे पहले यूज़र को क्या करना होगा, अपने ब्रोकर को लिंक करना होगा ताकि आगे की ट्रेडिंग हो सके। ठीक है, तो हम एस एस ऑनलाइन का अकाउंट लिंक करेंगे यहाँ पर। ठीक है, तो यहाँ पर इस अकाउंट में टोकन आ गया मेरे पास, ये देखो आप ऐसे टोकन लिखा हुआ आ गया। अब अगर मैं यहाँ पे अपने दूसरे वाले अकाउंट में जाऊँगा और यहाँ पर देखूँगा तो अगर इसको रिफ्रेश करूँगा ना तो ये मुझे बताएगा कि एक अकाउंट में टोकन आ गया है। ठीक है, यहाँ पर देखिए आप टोकन वैलिड लिखा रहा है, बैलेंस भी बता रहा है नौ सौ nine eight nine rupees something balance बता रहा है एस एस का। अब यहाँ पर एक और ब्रोकर है एल्गो टू करके, यहाँ सॉरी यहाँ पर एक और अकाउंट है एल्गो टू करके, अब इसी में भी टोकन लेते हैं। ठीक है, मैं फिर से एक और अकाउंट जीमेल का खोलता हूँ और दिखाता हूँ आपको। ये मैंने दूसरा अकाउंट खोला, अब इसमें भी मुझे यहाँ पर ये डिस्क्लेमर आ रहा है, डिस्क्लेमर को मुझे एग्री करना है। एग्री करने के बाद यहाँ पर भी हम एक नए ब्रोकर से टोकन लेंगे। यहाँ पर ब्रोकर सेलेक्ट करेंगे। अभी ब्रोकर में हमारे पास काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं यहाँ पर, इनमें से कोई भी हम ब्रोकर सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए आपको दूसरा ब्रोकर का यूज़ करना है, मान लीजिए एंजल ब्रोकिंग करना है। ठीक है, एंजल ब्रोकिंग पे क्लिक किया, अब यहाँ पे हम अपनी क्लाइंट आईडी डालेंगे।
यहाँ पे एम पिन डालेंगे और यहाँ पे टी ओ टी पी डालेंगे जो कि एंजल का है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे मेरे को टोकन मिल गया। अब मैं आपको फिर से अपने पुराने वाले मास्टर के अकाउंट में जाके दिखाता हूँ। अगर इसको रिफ्रेश करूँगा तो ये इसमें भी टोकन की इन्फॉर्मेशन दे देगा। ठीक है, ये भी देख रहा है, इसमें बता रहा है मेरे छः सौ सत्रह रुपये हैं और इसमें बता रहा है आठ सौ नवासी रुपये अड़तीस पैसे हैं। ठीक है, तो अब ये दोनों अकाउंट वैलिडेट हो गए, यानी कि मेरे जो जब मेरे दोनों लिंक्ड अकाउंट थे उन दोनों ने टोकन ले लिया। अब हम अगर ट्रेड करते हैं, मैं एक तो पहले आपको मैनुअल ट्रेड भी दिखाऊंगा और फिर साथ ही साथ ऑटो ट्रेड भी दिखाऊंगा। तो जो भी हम ट्रेड करेंगे वो ट्रेड सारे अकाउंट्स में जाएगी। जैसे मान लीजिए अभी हमको यहाँ पर निफ्टी दो तारीख की सत्रह हज़ार सात सौ की कॉल में बाय करना है, तो जैसे हम बाय प्रेस करेंगे तो ये डिटेल्स मांगेगा। यहाँ पर हम डाल सकते हैं कितना, फिफ्टी क्वांटिटी में ट्रेड करो। अभी ये जो ट्रेड कर रहा हूँ ये मैं मैनुअल कर रहा हूँ, अपने मास्टर के टर्मिनल से मैं मैनुअल ट्रेड कर रहा हूँ और वो ट्रेड सारे के सारे ट्रेडर्स में जाएगी। जितने भी मेरे स्लेव्स थे, अभी मेरे पास तीन अकाउंट हो गए ना, एक मेरा मास्टर का हो गया और एक दो हमारे स्लेव अकाउंट हो गए। तो जैसे मैं कोई ट्रेड मारूंगा वो दोनों में जाएगी। देखो एम आई एस करता हूँ मैं और यहाँ पे प्लेस ऑर्डर करता हूँ। तो जैसे मैं प्लेस ऑर्डर करूँगा, इसने मुझे यहाँ पे दिया बैड रिक्वेस्ट, क्योंकि मार्केट बंद है अभी, ठीक है, मार्केट चल नहीं रही है अभी, इसलिए ये बैड रिक्वेस्ट बता रहा है। अभी यहाँ पर आपको ट्रेड हिस्ट्री में जाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखेंगे तीन बज के चौवन मिनट पे ऑर्डर गए हैं। ज़ीरोधा ने मना कर दिया, ज़ीरोधा कह रहा है कि बैड रिक्वेस्ट है, मार्केट बाद नहीं डालना, लेकिन एस एस वाला ले रहा है, एंजल वाला ले रहा है ऑर्डर्स को। इन दोनों के में सक्सेस आया, ऑर्डर आईडी मिला होगा और इन्होंने यहाँ पर देख देख सकते हो आप, सक्सेस सक्सेस आ रहा है, ऑर्डर आईडी आ रहा है। अभी जैसे कमोडिटी में कोई ट्रेड मारनी है तो कमोडिटी में ट्रेड मारेंगे तो उनको तो वो तो एक्सेप्ट होगी ही होगी। तो अभी हम क्या करते हैं, सिल्वर माइक्रो में ट्रेड डालते हैं। सिल्वर माइक्रो तेईस फरवरी की है, इस पर बाई के क्लिक किया, यहाँ पर क्वांटिटी वन किया और यहाँ पे एम आई एस किया और प्लेस किया, ठीक है। जैसे अब देखिए यहाँ पे प्लेस सक्सेसफुली आ गया क्योंकि कमोडिटी की मार्केट अभी चालू है, ठीक है। अब अगर ट्रेड हिस्ट्री में जाके देखेंगे तो आप देख सकते हो कि ये तीनों अकाउंट में ट्रेड लग गया। ये तीन अकाउंट यहाँ पे दिख रहे हैं, ये तीनों अकाउंटों में आपको दिख रहा है कि ट्रेड लग गया, सेम टाइम पे ट्रेड लगा है, तीन बज के पचपन मिनट पे, तीन बज के पचपन मिनट पे, सबका सेम ही टाइम पे ट्रेड लगा है। अभी अगर आप चाहें तो अपने स्लेव्स अकाउंट में भी देख सकते हैं, ये स्लेव अकाउंट है, इसमें अगर हम जहाँ पे जाके ऑर्डर बुक पे जाएंगे तो यहाँ पर हमें दोनों ऑर्डर की इन्फॉर्मेशन देगा, ठीक है। ये देखिए आप सिल्वर माइक्रो के दो ऑर्डर, एक, एक सिल्वर माइक्रो का है, एक निफ्टी का, दोनों ऑर्डर रिजेक्टेड दिखा रहा है, मैनुअल लिखा के लिखा रहा है कि मैनुअल ट्रेड डाला है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर अब हम जाएंगे, इसमें भी हम ऑर्डर बुक पे जाके देख सकते हैं, ये एल्गो टू का अकाउंट है, ठीक है, एल्गो टू के अकाउंट पे भी देख सकते हैं। यहाँ पर ये दो दिखा रहा है, एक बाय निफ्टी का और एक बाय सिल्वर माइक्रो का, ठीक है। ये था आ, किस तरीके से मैनुअल ट्रेड होगा। अब मैं दिखाता हूँ आपको कि अगर आपने Algo trading करना है तो वो कैसे होगा, ठीक है। आप मास्टर का अकाउंट यूज़ करेंगे और स्लेव्स के अकाउंट में ट्रेड जाएगा। जैसे उसमें भी मैं आपको बटन ट्रेडिंग से पहले दिखाता हूँ, फिर मैं कोई इंडिकेटर भी लगा के दिखाऊंगा, क्योंकि इंडिकेटर में क्या होता है कि सिग्नल जब हम जनरेट करते हैं तो उसमें काफ़ी टाइम लग जाता है, क्योंकि जब सिग्नल एज पर कंडीशन आएगा तभी आपको ट्रेड होगा, ठीक है। अभी यहाँ पर हम क्या करेंगे, सबसे पहले हमें क्या करना है, Indicators डाउनलोड करना है। इंडिकेटर डाउनलोड के लिए हमको जाना पड़ेगा यहाँ पे लेफ्ट साइड राइट साइड पे जो टैब है उसमें फ्रीबीज लिखा है, फ्रीबीज पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ये इंडिकेटर मिलते हैं, super trend, half trend, multi indicator, Heikin Ashi, super trend. इन सब पे अलग अलग वीडियो बनाऊंगा। फिलहाल मैं आपको ऐसे ही आपको दिखा रहा हूँ कि किस तरीके से आपको करना है। यहाँ पे डाउनलोड का बटन आ रहा है, इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। जैसे आप डाउनलोड पे क्लिक करेंगे एक फाइल ऐसे डाउनलोड हो जाएगी। तो यहाँ से जितनी मर्जी फाइल आप डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद इसको आपको कॉपी करना पड़ेगा। कॉपी करने के बाद आपको MT4 में जाना है। अगर आपके पास MT4 नहीं है तो आप हमें कॉल कर सकते हैं, हम MT4 आपको इंस्टॉल करके दे देंगे, सारा कुछ सेटअप भी इंस्टॉल करके दे देंगे। Nine thirty to five thirty हम लोग अवेलेबल होते हैं, आप हमें कॉल कर सकते हो। नीचे डिस्क्रिप्शन में नंबर है, उन पर कॉल करेंगे, हम आपका सब इंस्टॉलेशन कर देंगे। अगर आपके पास MT4 ऑलरेडी है तो आपको किस तरीके से करना है वो मैं बता रहा हूँ। दूसरा, MT4 में आपकी एक डेमो आईडी लेनी पड़ेगी। MT4 की डेमो आईडी आप किसी से भी ले सकते हो, अगर आपके पास नहीं है तो आप हमें कॉल कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर MT4 में फाइल्स में जाना है, ओपन डेटा फोल्डर में जाना है। ये बात मैं सब वीडियोस में बना बताते ही रहता हूँ, पर फिर भी आपको मैं दोबारा से बता रहा हूँ कि आपको यहाँ पर MQL4 में जाना है, उसके बाद Indicators में जाना है। यहाँ पे चाहे तो आप अपना एक फोल्डर बना सकते हो, उसमें पेस्ट कर सकते हो, चाहे तो डायरेक्ट पेस्ट कर सकते हो। डायरेक्ट पेस्ट करने के बाद आपको राइट क्लिक करके रिफ्रेश करना होगा, या फिर आप फोल्डर भी बनाते हो तो राइट क्लिक करके यहाँ पे रिफ्रेश करना होगा। रिफ्रेश करने से आपको इंडिकेटर दिख जाएंगे। जैसे मेरे पास ये फोल्डर मैंने बना के ऑलरेडी रखा हुआ है। अब इसमें क्या करना है, मैं बटन ट्रेडिंग का इंडिकेटर लगा रहा हूँ। तो सबसे पहले बटन ट्रेडिंग का इंडिकेटर ओपन किया। बटन ट्रेडिंग का इंडिकेटर बेसिकली ये है कि चार्ट में कुछ बटन आ जाएंगे और उन बटन पे आप बाय सेल का प्रेस करके ट्रेड कर सकते हो, ठीक है। अब इसकी सेटिंग में जाते हैं तो API trading on off, यानी कि Algo Trading करना है कि नहीं करना। ऑब्वियसली Algo Trading के लिए वीडियो बना रहे हैं तो Algo Trading करना ही है। अब यूज़र की, यहाँ पर यूज़र की आ रही है। अब यहाँ आपको इंपॉर्टेंट चीज़ें की ध्यान रखनी है दोस्तों कि जब आप ट्रेडिंग करेंगे तो आपको यहाँ पर यूज़र की जो है वो डालनी है। अगर आप यूज़र हैं, अगर आप मास्टर हैं और आपको ट्रेड सारे अकाउंट्स में भेजनी है तो आपको मास्टर की डालनी है, ठीक है। मास्टर की कॉपी की मैंने, उसके बाद अपने MT4 में गए, यहाँ पे मास्टर की पेस्ट कर दी, ठीक है। पेस्ट करने के बाद यहाँ पे इंट्राडे ऑफ करना है, ऑन करना है, इंडी, सॉरी इंडिकेटर की क्वांटिटी ऑन करनी है, ऑफ करनी है। अगर इंडिकेटर से क्वांटिटी लेनी है तो इंडिकेटर से क्वांटिटी ले सकते हो, नहीं तो डायरेक्ट क्वांटिटी चली जाएगी, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर MIS करना है, नॉर्मल करना है। अब जैसे MIS करना है तो मैं MIS डाल देता हूँ। अब यहाँ पे मार्केट ऑर्डर, लिमिट ऑर्डर, जो भी ऑर्डर आपने लेना है वो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हो। मोड में नॉर्मल और ऑप्शन दिया है, ऑप्शन ट्रेडिंग करनी है तो ऑप्शन सिलेक्ट करना है, नॉर्मल करनी है तो नॉर्मल करना है। ऑप्शन करोगे तो ATM, ITM, OTM जो भी सिलेक्ट करना हो यहाँ से कर सकते हो।
उसके बाद आपको गैप डालना है, कितने गैप पर करना है, अगर I T M है ओ टी एम करना है तो, अगर नॉर्मल करना है तो नॉर्मल कर सकते हो। उसके बाद stop loss target disable enable है, स्टॉप लॉस टारगेट को एनेबल करोगे तो दो लाइनें आ जाएंगी स्टॉप लॉस टारगेट की, जब वैसे टच होगा तो आपका ट्रेड हो जाएगा। अब क्या है कि ये सेटिंग में हमने कीज जो भी वगैरह जो डाली है अभी हमें बार बार ना डालनी पड़े, इसके लिए हम इसको सेव कर लेते हैं, ठीक है। सेव पे क्लिक करेंगे, सेव पे क्लिक करने के बाद जैसे वन सेट के नाम से मैंने सेव कर रखा है, आप वन नाम लिख सकते हो, कुछ भी लिख सकते हो। देखो सेव कर दिया आपने, सेव करने के बाद आपको ओके करना है, ठीक है। अभी ओके कर दिया। अभी मेरे पास जो चार्ट है ये बैंक निफ्टी का है, हम करेंगे ट्रेड सिल्वर माइक्रो में, क्योंकि उसमें दिख जाती है ट्रेड सारे brokers के लिए, ठीक है। सिल्वर माइक्रो पे क्लिक किया, यहाँ पे हमने सेलेक्ट किया। अब ये यहाँ का सेटअप पूरा हो गया, MT4 में सब हो गया, अब बटन दबाना स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन उससे पहले एक छोटी सी सेटिंग करनी होगी हमें। यहाँ पे सेटिंग के टैब में जाके सिंबल क्रिएट करना होगा। जिस भी सिंबल में हमें ट्रेडिंग करनी होती है तो वो हमें सिंबल क्रिएट करना पड़ता है। यहाँ पे ब्रिज को चालू कर देंगे और यहाँ पे सिंबल क्रिएट कर देंगे, ठीक है। ये आ गया। क्वांटिटी भी हम यहाँ से ही ऐड कर देंगे, ठीक है। ये क्वांटिटी हमने ऐड कर दी, सिल्वर माइक्रो ऐड कर दिया। अब ये सिल्वर माइक्रो में जब भी ट्रेड आएगा वो ले लेगा, ठीक है। अब वो मैं आपको करके दिखाता हूँ। यहाँ पे हमने बटन दबाया, यहाँ पर ये बाय आ रहा है। मैं टर्मिनल विंडो भी ओपन कर देता हूँ ताकि आपको दिखता रहे कि कैसे टर्मिनल विंडो है। यहाँ पर सारी ट्रेड्स की इन्फॉर्मेशन दिखती है। अब जैसे बाय प्रेस करेंगे तो यहाँ पर ये दिखाएगा, ये देखो ये दिखा रहा है सक्सेस प्लेस्ड, ठीक है। और ये क्या यूज़र की क्या भेजा, क्या डिटेल भेजी, वो वो सारी नीचे आ रही है। यहाँ पे सक्सेस आ रहा है मैसेज, सक्सेसफुली प्लेस्ड। अब हम क्या करेंगे, अपने मास्टर के अकाउंट में जाएंगे, ट्रेड हिस्ट्री में जाएंगे और यहाँ पर जाएंगे। अब के बार पहले हम हिस्ट्री ट्रेड हिस्ट्री में गए थे ना, यहाँ पर हम ब्रिज ट्रेड हिस्ट्री में जाएंगे। ब्रिज ट्रेड हिस्ट्री में जाएंगे तो दिखा रहा है ट्रेड हिस्ट्री दिखा रहा है हमारे अकाउंट की, ये जो हमारा अकाउंट है, ठीक है, उसमें ट्रेड हिस्ट्री दिखा रहा है। अब हमें देखनी है बाकी के लोगों की ट्रेड्स, ठीक है। तो बाकी के लोगों की ट्रेड्स के लिए हम जाएंगे अपने स्लेव अकाउंट में। स्लेव अकाउंट में जब हम जाएंगे तो आप देखो यहाँ पर एक और ऑर्डर दिखा रहा है चार बजे का सिल्वर माइक्रो का, ठीक है, इसका भी ट्रेड लग गया। अब ये दूसरा मैं स्लेव अकाउंट खोलूंगा, इसमें भी आप देखोगे, इसमें भी दिखा रहा है आपको ऑर्डर क्वांटिटी। तो यहाँ पर इस तरीके से आपका ये ट्रेड दिखा रहा है, हो गया, ठीक है। इस तरीके से आपका ये बटन से मैंने ट्रेड करके दिखा दिया। अब इसको ट्रेड को क्लोज करना है तो यहाँ पर आप सीधा क्लोज बाय पे क्लिक करोगे तो सेल का ऑर्डर चला जाएगा। अब ये क्लोज बाय पे क्लिक किया हमने, अब ये दिखा रहा है यहाँ पर देखो entry order status is rejected so can not place the exit order. But ये ये आपको यहाँ पर टर्मिनल में दिखा रहा है, लेकिन जब आप यहाँ पर जाके देखोगे अपने अकाउंट में तो आपको सेल दिखेगा, ठीक है। यहाँ पर देखो ये बाय के बाद यहाँ पे सेल दिख रहा है, ये देख रहे हो आप सेल, लेकिन यहाँ पर जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे दिखेगा order status is rejected so can not place the next event. इसका मतलब ये है कि जब आप कोई ट्रेड कर रहे हो और अगर वो ट्रेड MT4 के थ्रू जाने के टाइम पे अगर वो ट्रेड नहीं लगा, रिजेक्ट हो गया मान लो किसी रीज़न से, तो कई बार क्या होता है कि उसके बाद आपको लगता है ट्रेड चला गया और उसके बाद मान लो स्टॉप लॉस या टारगेट का ट्रेड आता है तो वो ट्रेड चला जाता है और फिर उसके बाद क्या है ना ट्रेड पड़ी रह जाती है, कोई कोई गड़बड़ हो जाती है। तो यहाँ पे ये होगा कि अगर ऑर्डर आपका पहला वाला ऑर्डर एंट्री का जो ऑर्डर है वो गया नहीं है ना, तो फिर आपका स्टॉप लॉस टारगेट का भी ऑर्डर नहीं जाएगा। तो आपको इस चीज़ से चिंता करने की ज़रूरत नहीं है कि भाई मेरा लॉस हो जाएगा ऐसे करने से, कभी मेरा ट्रेड नहीं गया। तो अगर आपके अकाउंट में फंड है और आपका ट्रेड गया है, एंट्री हुई है, तो ही आपका स्टॉप लॉस या टारगेट का ट्रेड जाएगा, अदरवाइज़ नहीं जाएगा। ये है इसमें फंक्शन आपका जो हमने ऐड किया हुआ है, ठीक है। अब ये तो आपने देख लिया इंडिकेटर से भी कैसे होता है और कैसे मैनुअल से भी ट्रेडिंग होता है। अगर आपके पास अपने ही खुद के ही मल्टीपल अकाउंट्स हैं तो आप इस तरीके से ट्रेडिंग कर सकते हो। मान लो आपके पास खुद के मल्टीपल अकाउंट्स नहीं हैं और आप चाहते हो कि भाई मैं खुद का ही ट्रेडिंग करूँगा और मैं अपनी स्ट्रेटजी पर ट्रेडिंग करूँगा, या फिर आपके पास मल्टीपल अकाउंट्स भी हैं और आप चाहते हो कि मैं बहुत सारे अकाउंट्स में एक जगह से ट्रेड करूँगा, तो वो भी पॉसिबल है। अगर आपके पास कोई स्ट्रेटजी है जिसके ऊपर आप कराना चाहते हो तो वो स्ट्रेटजी भी हम कोड करके दे देंगे आपको, वन टाइम डेवलपमेंट कॉस्ट लेंगे उसका, उसके बाद आप मंथली कॉस्ट पे करके ये सारा का सारा जो जो आपने अभी देखा वो सब Algo Trading का प्रोसेस ये सब यूज़ कर सकते हो। और ये बहुत ही आसान प्रोसेस है, डिले नहीं होता, बिल्कुल फास्ट ट्रेड जाते हैं, कोई डिले नहीं आता किसी तरीके का। सिंपल सा प्रोसेस है जो अभी मैंने आपको बताया। ये प्रोसेस एक बार सेटअप कर लेना है, एक बार सेटिंग कर लेनी है, उसके बाद जितने मर्जी ट्रेड आप डालो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। बंद करके चालू करोगे, जब भी आप बंद करके चालू करोगे तो एज इट इज़ खुलेगा जैसे जैसा था। ये था मास्टर का। अब यूज़र के अकाउंट में बताता हूँ आपको। यूज़र का अकाउंट में हमने एवरीथिंग जो भी यूज़र के अकाउंट में हमने सब चीज़ें फ्री रखी हैं। जैसे मार्केट वॉच है, ये मार्केट वॉच में आपको सिंबल दिख रहा है एस बी I का आ रहा है। अभी आप मान लो यहाँ पे कोई ट्रेड करना चाहते हो, यानी कि आप एन टी पी सी में ट्रेड करना चाहते हो, ठीक है, तो एन टी पी सी का सिंबल यहाँ पे ऐड कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद ये ऐड हो गया। उसके बाद और कोई सिंबल भी ऐड करना चाहते हो, जैसे सिल्वर माइक्रो का ऐड करना चाहते हो, सिल्वर माइक्रो का सिंबल ऐड कर सकते हो। अब क्या है कि यहाँ पे आप यहाँ से डायरेक्ट ट्रेडिंग भी कर सकते हो, यहीं से डायरेक्ट बाय का बटन दबाओ, बाय का बटन दबाओगे, एक लिखो और यहाँ पे प्लेस कर दो ऑर्डर, ठीक है, ये प्लेस हो गया। अब यहाँ पर आप देखोगे अपने ट्रेड बुक में जाके ऑर्डर बुक में, तो आपको दिखेगा कि देखो ये एक ऑर्डर अभी लगा चार बज के चार मिनट पे। जैसे एन टी पी सी का लगा के दिखाता हूँ, एन टी पी सी का ये, ये ट्रेड लगाया मैंने। जैसे आप अपने ब्रोकर के अकाउंट से लगाते हो सिंपली वैसे लगा सकते हो। आप कहोगे कि सिंपली मैं ऐसे लगा सकता हूँ तो फिर यहाँ पे क्यों जाऊँ, मैं अपने ब्रोकर के अकाउंट पे लगा दूंगा। तो आपको मैं बता दूं कि ये जो मैं अभी प्रोसेस दिखा रहा हूँ इसमें क्या होता है कि ब्रोकर के अकाउंट से आप ट्रेड तो कर सकते हो, लेकिन जब आप ब्रोकर के अकाउंट पर लॉगिन करते हो ना कई बार तो आपका सेशन लॉग आउट हो जाता है एल्गो से। अगर आप एल्गो भी एक साथ करना चाहते हैं और मैनुअल भी एक साथ करना चाहते हैं तो इस प्लेटफॉर्म को आप यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर भी सेम ब्रोकर के जैसे ही चार्ट दिखता है, सेम ब्रोकर के जैसे ही आपको मार्केट वॉच दिखती है। इवन मोबाइल फ्रेंडली है, मोबाइल पे भी आप अगर चाहें तो Algobridge लिख सकते हैं, एप्लीकेशन आ जाएगी, एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं और उसको यूज़ कर सकते हैं।
तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो समझ में आ गई होगी, अच्छे से सब चीज़ समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी आपकी कोई क्वेरी या कन्फ्यूज़न है तो आप हमें हमारे दिए हुए नंबर पे कॉल कर सकते हो, ठीक है। मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो पे, तब तक के लिए bye bye, take care and happy trading.